Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में आपको चाय के बारे में बताएंगे। चाय किसी भी परिचय की मोहताज नहीं है। अधिकतर लोगों के दिन की शुरुआत तो चाय से ही होती है। वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ में अलग अलग तरह की चाय पॉपुलर है। आज हम बताएंगे कि white tea, green tea, oolong tea और black tea में क्या अंतर है, किस चाय के क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले बात करते हैं white tea के बारे में। white tea सबसे पहले चाइना में प्रोड्यूस होती थी। इसके अलावा इंडिया, श्रीलंका में भी अब वो प्रोड्यूस होती है। white tea यंगेस्ट बर्ड्स और लीफ से बनाई जाती हैं और ये जो बर्ड्स होते हैं ये फाइन वाइट हेयर से कवर्ड होते हैं, इसीलिए इसको white tea का नाम दिया गया है। white tea अनओपन बर्ड से और यंगेस्ट लीफ से बनती है। इसमें कम से कम प्रोसेसिंग की जाती है। इसके अंदर बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स बने रहते हैं जिनके हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं। इसमें पॉलीफिनॉल्स होते हैं जो कि एंटीऑक्सीडेंट्स की तरह काम करते हैं और हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को भी इम्प्रूव करते हैं। white tea में दो वैरायटी होती हैं। एक फाइनेस्ट होती है जो कि अनओपन्ड बर्ड से बनती है। जो उसकी दूसरी वैरायटी होती है वो यंगेस्ट लीफ से बनती है, जस्ट बर्ड के ओपन होने के बाद। ये बाकी सारी टीज की अपेक्षा थोड़ी महंगी होती हैं। अब बात करते हैं green tea की। green tea पहले चाइना और जापान में बहुत पॉपुलर हुआ करती थी, लेकिन अपने अच्छे हेल्थ बेनिफिट्स के वजह से ये बाकी कंट्रीज़ में भी बहुत पॉपुलर हो गई। green tea को बनाने में ऑक्सीडेशन प्रोसेस का इस्तेमाल नहीं किया जाता है, इसीलिए ये एंटीऑक्सीडेंट रिच होती है। green tea के हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। green tea दिखने में कुछ इस तरह की होती है। green tea को बनाने के दो पॉपुलर मेथड हैं। एक होता है स्टीम tea और दूसरा है pan fire tea. Steam tea में जो ग्रीन लीव्स होती हैं उनको शॉर्ट टाइम में प्रिपेयर किया जाता है और बहुत ही लो टेम्परेचर पे बन जाती हैं। जो पैन फायर tea होती हैं उसमें ब्राउनिश लीव्स होती हैं और हायर टेम्परेचर पे वो ज़्यादा समय तक उसको पकाना पड़ता है। ये oolong tea है, बहुत कम लोगों ने इसका नाम सुना होगा। ये black tea और green tea के बीच का होता है। इसमें लार्ज मैच्योर लीव्स का यूज़ करते हैं जो कि ड्रैगन की तरह दिखती है, इसीलिए इसको oolong tea कहा जाता है। ये पार्शियली ऑक्सीडाइज्ड लीव इसमें इस्तेमाल की जाती हैं।
black tea का इस्तेमाल वेस्टर्न कल्चर में बहुत ज़्यादा होता है। इसका चाइना में, इंडिया में और श्रीलंका में प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा होता है। black tea सबसे ज़्यादा ऑक्सीडाइज्ड होती है। इसका कलर दिखने में डार्क होता है। इसमें कैफीन की अमाउंट बहुत ज़्यादा होती है और एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत कम होते हैं, इसीलिए इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी कम हैं। ये black tea का फ़ोटो है। आप देख रहे होंगे इसमें दाने काले काले बहुत ज़्यादा होते हैं और लीव्स बहुत कम होती हैं अगर आप इसको green tea से कंपेयर करते हैं तो। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियो के अपडेट्स आगे लेते रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।